हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel shubham E classes में। जैसा आप सभी को पता है, आज संडे है और हर संडे को हम एक आर्मी का कंप्लीट पूरे 50 प्रश्नों का मॉडल टेस्ट पेपर डिस्कस करते हैं, जिसके अंदर सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, गणित और रीजनिंग चारों सेक्शन कवर होते हैं। सभी को अपना कंप्लीट टेस्ट लगाना है। सभी विद्यार्थी कॉपी पेन भी साथ में लेकर बैठेंगे। मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपको हेल्पफुल लगेगा। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले पिछली क्लास में मैंने आपको ये वाला प्रश्न होमवर्क के लिए दिया था, तो पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं। किसे भारत के सूती वस्त्रों की राजधानी कहा जाता है? अगर आप सभी ने इसका आंसर ऑप्शन सी दिया था मुंबई, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलिए बढ़ते हैं आज की क्लास की तरफ। तो देखिएगा, प्रश्नों की संख्या 50 है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूँ 40 प्लस क्वेश्चन राइट करने का। सभी को टेस्ट कंप्लीट लगाना है। स्टार्ट करते हैं सेक्शन ए, सामान्य ज्ञान 1 से 15 तक। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर, और देखिएगा किसी भी प्रश्न के यहाँ पे ऑप्शन नहीं बोले जाएंगे, ज़्यादा डिटेल में हम डिस्कस नहीं करेंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन और डायरेक्ट आंसर की तरफ जाएंगे। इसीलिए अगर किसी को आंसर देने के लिए समय चाहिए तो वो सेशन को रोक सकता है। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, भीमबेटका की गुफाएं डैश में स्थित हैं। ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से आंसर करिए, आंसर मैच करिएगा। अगर आप सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है मध्य प्रदेश, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने स्क्रीन पर, चौरी चौरा कांड कब हुआ था? When did the Chauri Chaura incident happen? Answer match करिएगा। अगर आप सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है 1922, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। फरवरी 1922 में चौरी चौरी घटना हुई थी, जिसके अंतर्गत 1920 में शुरू हुआ असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया गया था। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए। द्वितीय बौद्ध संगीति किसके शासन काल में हुई? Very very important question. In whose reign did the second Buddhist council take place? Answer match करिएगा। अगर आप सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है काला शोक, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। देखिए द्वितीय बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? वैशाली में हुई थी। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में बनेगा। और किसके शासनकाल में? तो काला शोक के शासनकाल में हुई थी। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए। शहर मॉन्ट्रियल किस नदी के तट पर स्थित है? The city of Montreal is situated on the banks of which river? Answer match करिए। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है? सेंट लॉरेंस नदी पर मॉन्ट्रियल शहर स्थित है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, मूंगफली किस प्रकार की फसल है? इसका आंसर करिए। What type of crop is groundnut?
ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। मूंगफली जो है यह एक खरीफ की फसल है। ऑप्शन बी बिल्कुल परफेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने स्क्रीन पर, पुस्तक ब्रोकन विंग्स के लेखक कौन है? Who is the author of the book Broken Wings? Answer match करिए, क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है? सरोजनी नायडू आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने स्क्रीन पर, आंसर करिए। चलिए, प्रसिद्ध चंदावर का युद्ध किस वर्ष हुआ था? In which year did the famous Chandawar battle take place? Answer match करिए। ऑप्शन डी जिन्होंने आंसर दिया है ग्यारह सौ चौरानवे, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। देखिए, चंदावर का युद्ध जयचंद और मोहम्मद गौरी के बीच लड़ा गया। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में बनेगा, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं सामने स्क्रीन पर। कॉर्टेस किस देश की संसद का नाम है? Cortes is the name of the parliament of which country? Answer match करिए, क्या सभी ऑप्शन डी को आंसर दे रहे हैं? कॉर्टेस स्पेन की संसद का नेम है। क्वेश्चन नंबर नाइन सामने स्क्रीन पर, जापान पर परमाणु बम किस वर्ष गिराया गया था? In which year was the atomic bomb dropped on Japan? देखिए, 6 अगस्त 1945 हिरोशिमा पर और 9 अगस्त 1945 नागासाकी पर। जापान में 1945 में परमाणु बम गिराया गया था। ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर है। 6 अगस्त 1945 और 9 अगस्त 1945 दो बार परमाणु बम जापान पर गिराया गया था। क्वेश्चन नंबर 10 देखिएगा सामने स्क्रीन पर, किसे धान की डलिया भी कहते हैं? चलिए इसका आंसर करिए, ऑप्शन सामने स्क्रीन पर हैं। आंसर मैच करिए। जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है छत्तीसगढ़, उनका आंसर करेक्ट है। छत्तीसगढ़ को धान की डलिया भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 11 सामने, सीवी रमन को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार दिया गया था? In which year was the C V Raman awarded the Nobel prizes? Answer match करिए। अगर आप सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है 1930, आपका आंसर करेक्ट है। सीवी रमन को 1930 में भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। चलें आगे, चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ।
क्वेश्चन नंबर बारह आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए। शांतिवन किनका समाधि स्थल है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन आपका स्टैटिक जीके से है। देखिए शांतिवन जो है जवाहरलाल नेहरू का समाधि स्थल है, ऑप्शन डी परफेक्ट आंसर है। साथ में आपको इंदिरा गांधी और राजीव गांधी का पता होना चाहिए, सुपर इंपॉर्टेंट है। इंदिरा गांधी का समाधि स्थल क्या है? शक्ति स्थल, ये ध्यान रखिएगा। राजीव गांधी का भी आपसे एग्जाम में पूछ सकता है, राजीव गांधी का है वीरभूमि। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ चलते हैं सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए। दंती दुर्ग किस वंश का संस्थापक था? Danti Durga was the founder of which dynasty? Right answer यहाँ पे ऑप्शन डी रहेगा, राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था दंती दुर्ग। और आपसे एग्जाम में पूछ सकता है राष्ट्रकूट वंश की राजधानी क्या थी, तो ये भी ध्यान रखिएगा मान्यखेत इसकी राजधानी का नाम था। चौदह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Which country is the largest producer of rubber? Right answer यहाँ पे ऑप्शन ए रहेगा, थाईलैंड रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। क्या सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है? और भारत में रबड़ सबसे अधिक कहाँ होती है? तो केरल में होती है, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में बनता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, सेक्शन ए का लास्ट क्वेश्चन, रूसी क्रांति के जनक कौन थे? इसका आंसर करिए। रूसी क्रांति के जनक कौन थे? देखिए रूसी क्रांति जो है यह कब हुई है? 1917 में हुई है। ये क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए, सुपर इंपॉर्टेंट है। अब आपसे पूछा है रूसी क्रांति के जनक कौन थे? ऑप्शन सी करेक्ट आंसर रहेगा, लेनिन। बताइए क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? तो देखिएगा यहाँ पे आपका सेक्शन ए कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, सेक्शन बी 16 से 30 प्रश्न। और देखिएगा आप चाहो तो सेक्शन वाइज भी स्कोर कमेंट कर सकते हो, नहीं तो सेशन कंप्लीट होने के बाद लास्ट में तो आपको complete section wise score comment करना है। सेक्शन ए में कितने राइट हुए हैं, सेक्शन बी में, सेक्शन सी में, सेक्शन डी में। चलिए इसका आंसर करिए। क्वेश्चन नंबर 16 है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का रासायनिक सूत्र क्या है? What is the chemical formula of magnesium hydroxide? तो देखिएगा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का रासायनिक सूत्र है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है M G O H two. साथ में इसका भी ध्यान रखिएगा C A O H two, calcium hydroxide. H N O three भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है, नाइट्रिक एसिड। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिए जी सामने, विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक कौन सा है? Which is the best conductor of electricity?
ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर रहेगा, चांदी। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है? क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए सामने, फ्यूज तार किस पदार्थ से बने होते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका, आंसर करिए। What materials are fuse wires made of? Option B correct answer रहेगा, टीन और सीसा। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर किया है? क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिएगा सामने स्क्रीन पर, खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? जल्दी से आंसर करिए, क्या आंसर करेंगे? तो देखिए, खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए बेंजोइक एसिड का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन आपका डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिएगा सामने स्क्रीन पर आपके, हृदय प्रत्यारोपण की खोज किसने की थी? Who discovered heart transplant? क्या आंसर करोगे? ऑप्शन यहाँ पर सी जिन्होंने आंसर दिया है क्रिश्चियन बर्नार्ड, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की तरफ चलते हैं, आंसर करिए। विज्ञान की किस शाखा में वृक्ष एवं झाड़ियों का अध्ययन किया जाता है? ऑप्शन है हॉर्टिकल्चर, डेंड्रोलॉजी, अग्रेस्टोलॉजी, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब यहाँ पे ऑप्शन बी रहेगा, डेंड्रोलॉजी में वृक्षों तथा झाड़ियों का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन बी परफेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बाईस आपके सामने, ग्लूकोमा नामक रोग किस अंग को प्रभावित करता है? Which organs is affected by a disease called glaucoma? Option आपका डी करेक्ट आंसर आएगा, ग्लूकोमा जो है यह आंख को प्रभावित करने वाला रोग है। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है? आंसर मैच करते जाइएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, बार किसका मात्रक है? इसका आंसर करिए। What is the unit of bar? अभी तक आपने हमारे सेशन को लाइक नहीं किया है, लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आपका कोई फ्रेंड आर्मी की तैयारी करता है उसे हमारा चैनल ज़रूर शेयर करेंगे। और यदि आपको लगता है हमारा चैनल आपके लिए हेल्पफुल है, आप इस हमारे चैनल पे नए हैं तो सभी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर दबाना है। दाब बार किसका मात्रक है? तो बार जो है यह प्रेशर यानी कि दाब का मात्रक है। ऑप्शन बी परफेक्ट आंसर है। चलें आगे, चलिए क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिएगा सामने, कौन सा रोग शरीर में आयोडीन की कमी से होता है? इसका आंसर करिए।
राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी रहेगा, ग्वाइटर नामक रोग आयोडीन की कमी से होता है। इस रोग को घेंगा भी बोला जाता है, ये ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 25 सामने है, आर एच फैक्टर का संबंध किससे है? What is the R H factor related to? Option आपका ए करेक्ट आंसर रहेगा, ब्लड से संबंधित है। 26 नंबर क्वेश्चन देखिएगा सामने स्क्रीन पर, पर्णहरित में उपस्थित मुख्य धातु कौन सी है? बताइए क्या आंसर करेंगे। आंसर मैच करिए। ऑप्शन डी जो आंसर दे रहे हैं मैग्नीशियम, उनका आंसर करेक्ट है। यहाँ पे पर्णहरित को ना करके आप इसको क्लोरोफिल भी कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 देखिएगा, इंद्रधनुष का निर्माण किन किन क्रियाओं के द्वारा होता है? तो देखिए यहाँ पे आपका ऑप्शन डी करेक्ट आंसर रहेगा, उपरोक्त सभी, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, अपवर्तन, वर्ण विक्षेपण, इन तीनों के जरिए इंद्रधनुष का निर्माण होता है। अगर आपने ऑप्शन डी को आंसर किया है, आपका आंसर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 28 सामने स्क्रीन पर है, हाइड्रोफोबिया नामक बीमारी किसके कारण होती है? हाइड्रोफोबिया क्या होता है? जिससे पानी से डर लगता है, क्लियर। और ये बीमारी वायरस के द्वारा होने वाली बीमारी है। ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 29 है आपका सेक्शन बी का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, ध्वनि की चाल अधिकतम होती है, the speed of sound is maximum. तो ध्वनि की चाल आपको पता है ठोस यानी कि सॉलिड में सर्वाधिक होती है। ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर है। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 30 है आपका सामान्य विज्ञान का लास्ट क्वेश्चन, एक पिकोग्राम बराबर होता है। चलिए जल्दी से आंसर करिए, एक पिकोग्राम किसके बराबर होता है? ऑप्शन ए आंसर मैच करिए। क्या सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है? Ten raise to power minus twelve gram के बराबर होता है एक पिकोग्राम। तो यहाँ पे आपका सेक्शन ए सेक्शन बी दोनों कंप्लीट होते हैं। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 31 की तरफ। सेक्शन सी है, पूरे 15 प्रश्न डिस्कस करेंगे। यहाँ से किसी को भी वापस नहीं जाना है, टेस्ट सभी को कंप्लीट लगाना है। मैं उम्मीद करूंगा आप सभी के पास इस समय कॉपी पेन भी अवश्य होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 31 आपके सामने है, इसका आंसर करिए। त्रिभुज का तीसरे कोण का माप ज्ञात करें यदि एक कोण 30 डिग्री और दूसरा कोण 110 डिग्री हो।
देखिए कितना सिंपल प्रश्न है। आपको पता है त्रिभुज के तीनों कोणों का माप कितना होता है। त्रिभुज के तीनों कोणों का माप कितना होता है? 180 डिग्री होता है, है ना। जिसमें एक कोण आपको 30 डिग्री दिया है, एक कोण आपको 110 डिग्री दिया है। अगर मैं इनका टोटल करता हूं तो टोटल हो रहा है 140 डिग्री। तीसरा कोण आपको बताना है। देखिए टोटल 180 डिग्री वैल्यू होती है, जिसमें से 140 डिग्री हमको गिवन है। अगर हम 180 में से 140 डिग्री घटा देंगे तो यहाँ पे आपका 40 degree option A correct answer होगा। बताइए क्या सभी ने ऑप्शन ए को आंसर किया है? चलिए क्वेश्चन नंबर 32 आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर कर दो। प्रश्न है किसी वृत्त की परिधि 176 सेंटीमीटर है, उसकी त्रिज्या ज्ञात करें। सिंपल प्रश्न है। देखिए वृत्त की परिधि का फॉर्मूला होता है टू पाई आर, है ना। तो यहाँ पे वैल्यू पुट करते हैं, दो गुणा पाई की वैल्यू बाईस बटे सात रखेंगे और हमको आर निकालना है तो आर हमने एज इट इज़ लिख दिया और परिधि की वैल्यू दे रखी है 176 सेंटीमीटर। अब यहाँ से आपका जितना कैंसिल आउट होता है उतना कैंसिल करिए। देखिए 22 से कैंसिल करते हैं, 11 दूनी 22, यहाँ पे 11 एक कम 11, 11 छिक छियासठ, दो दूनी कितने होते हैं चार, और चार से 16 को भाग करेंगे तो यहाँ पे 4 टाइम में डिवाइड हो जाएगा। अब ये 7 यहाँ जाके जब 4 में मल्टीप्लाई होगा तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 28 सेंटीमीटर। हमसे त्रिज्या ही निकालने को बोला है, ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर है। बताइएगा क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर किया है? चलिए क्वेश्चन नंबर 33 आपके सामने स्क्रीन पर है, इसका आंसर करिए। प्रश्न है कि दो सिक्के उछाले जाने पर दोनों पर हेड आने की प्रायिकता क्या होगी। देखिए सबसे पहले जितनी भी पॉसिबिलिटीज़ हैं उनको लिख लेते हैं। अगर हम दो सिक्के एक साथ उछालते हैं तो पॉसिबल है कि क्या पता दोनों पे हेड और हेड आ जाए, या फिर दोनों पे टेल और टेल आ जाए, या फिर पहले पे हेड दूसरे पे टेल आए, या फिर पहले पे टेल और दूसरे पे हेड आए। यही चार पॉसिबिलिटीज़ बनेंगी। इनको हम क्या बोलते हैं, सैंपल स्पेस बोलते हैं। तो देखिए टोटल पॉसिबिलिटी चार है, इसको हम नीचे लिखेंगे। हमको बोला है दोनों पर हेड आने की प्रोबेबिलिटी, दोनों ही सिक्कों पर हेड दिखाई दे रहा है, सिर्फ एक ही कंडीशन में है। तो यहाँ पे वन बाई फोर ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर होगा। बताइएगा क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर किया है? चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा सामने स्क्रीन पर। प्रश्न है प्रथम तीस विषम प्राकृत संख्याओं का योग क्या होगा।
देखिए एन तक की प्राकृत विषम संख्याओं का योग, विषम है ध्यान रखिएगा, ऑड नंबर्स का टोटल बोले तो एन स्क्वायर आपको डायरेक्ट ध्यान रखना है, ये फॉर्मूला लगाना है अगर विषम संख्याओं का योग बोले, राइट। अब आपको पता लग गई टोटल संख्याएं कितनी हैं, तीस हैं, है ना। तो तीस का योग निकालना है, वो भी विषम संख्याएं हैं, तो तीस का स्क्वायर कर दीजिए, नौ सौ आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। बस इतना सा ही आपको करना है। अगर आपको यहाँ पे सम संख्याएं निकालने को बोलता तो n गुणा n प्लस वन आपको करना था, राइट। यहाँ पर क्या है, विषम प्राकृत संख्याएं हैं तो n का स्क्वायर कर दीजिए डायरेक्ट, यानी कि n हमारा तीस है नंबर, तीस का स्क्वायर करेंगे तो नौ सौ आपका टोटल होगा। पैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए। कैसे क्वेश्चन को सोल्व करेंगे, इक्कीसवां पद निकालना है। अगर आप ध्यान से देखें तो सीरीज में डिफरेंस बराबर है, अगर सीरीज में डिफरेंस बराबर है तो ये क्या है आपकी एपी वाली सीरीज हो गई, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन। हमको इक्कीसवां पद निकालना है, यानी कि एन ट्वेंटी वन की वैल्यू निकालनी है, इक्कीसवां पद। फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one D, right. A क्या है, पहली संख्या जो कि थर्टी वन है, प्लस एन माइनस वन करेंगे, एन आपका इक्कीस है, इक्कीस में एक माइनस करेंगे बीस आएगा, राइट। डी क्या होता है, कॉमन डिफरेंस। अगर मैं यहाँ पे ध्यान से देखूँ तो माइनस चार माइनस चार का कॉमन डिफरेंस चल रहा है, तो यहाँ पे माइनस चार भी लिख देंगे, इज इक्वल टू, देखिए बीस चौके अस्सी है और ये चार माइनस का है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस अस्सी हो जाएगा, राइट। यहाँ पे क्या है, प्लस थर्टी वन है। अब ये इकतीस प्लस का है, ये अस्सी माइनस का है, प्लस माइनस क्या हो जाएंगे, माइनस हो जाएंगे, परंतु बड़ी संख्या माइनस की है तो यहाँ पे आपका माइनस का साइन आएगा। अब अस्सी में से आपको इकतीस माइनस करना है, दस में से एक गए नौ है ना, और सात में से तीन गए चार, माइनस का फोर्टी नाइन ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर है। जल्दी से बताइए क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर किया है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आपके सामने थर्टी सिक्स है, इसका आंसर करिए। सिंपल सा प्रश्न है आपका टाइम एंड वर्क वाले टॉपिक से कि छह लड़के एक काम को चौबीस घंटे में पूरा कर सकते हैं, यदि इसी काम को नौ लड़के करें तो काम कितनी देर पहले समाप्त हो जाएगा।
देखिए, इसके लिए सबसे पहले आपको वर्क पता होना चाहिए। वर्क क्या होता है? एफिशिएंसी इनटू टाइम होता है। यहाँ पर छः लड़के दे रखे हैं, आप मान लीजिए कि ये छः लड़के क्या हैं, एफिशिएंसी है, काम करने की क्षमताएं हैं, है ना। नहीं तो यहाँ पे हम एम डी एच डब्ल्यू का फॉर्मूला लगा देंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, हमको तो वर्क निकालना है। देखिए, छः लड़के किसी काम को 24 घंटे में करते हैं, तो अगर हम छः को 24 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, टोटल वर्क आ जाएगा। छः चौके चौबीस का चार हासिल दो, छः दूनी बारह और दो चौदह, एक सौ चौवालीस क्या है जी, टोटल वर्क है। क्या बोला है कि इस काम को नौ लड़के करें तो काम कितनी देर पहले समाप्त हो जाएगा। देखिए, टोटल वर्क 144 है, कितने लड़कों से कराना है, नौ लड़कों से कराना है। सोल्व करके देखिए कितना टाइम आ रहा है यहाँ पे आपका, नौ एकम नौ, यहाँ पे नौ छिके चौवन, टोटल आपका आ रहा है सोलह घंटे। तो देखिए, पहले चौबीस घंटे टाइम दे रखा था, चौबीस घंटे लगते थे छः लड़कों को, और नौ लड़कों को लगते हैं अब सोलह घंटे, है ना। तो कितने का अंतर आ रहा है, कितनी देर पहले काम खत्म हो रहा है, तो हम देखेंगे यहाँ पे आठ घंटे पहले काम खत्म हो रहा है। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर है। बताइए क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर किया है, जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखिएगा आपके सामने बोट एंड स्ट्रीम वाले टॉपिक से क्वेश्चन है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति धारा की दिशा में 18 किलोमीटर दूरी 6 घंटे में जाता है तथा धारा के विपरीत दिशा में 9 घंटे में लौटता है। धारा की गति किलोमीटर प्रति घंटा में ज्ञात करें। तो देखिए, धारा की गति निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, x minus y divide by two, है ना। ये x क्या है, धारा की दिशा में गति है, और ये y क्या है, धारा के विपरीत दिशा में गति है, राइट। तो देखिएगा, सबसे पहले आपको स्पीड निकालनी पड़ेगी दोनों। स्पीड का फॉर्मूला आपको पता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। तो डिस्टेंस आपको दे रखा है 18 किलोमीटर, समय आपको दे रखा है 6 घंटे, यानी कि जो पहली स्पीड आई है वो कितनी आई है, 3 किलोमीटर प्रति घंटा। दूसरे केस में बोल रहा है कि दूरी तो 18 किलोमीटर है परंतु समय आपको लग रहा है 9 घंटे। तो यहाँ पे आपकी जो स्पीड आई है वो कितनी आई है, 2 किलोमीटर प्रति घंटा। अब यहाँ पर वैल्यू पुट करेंगे x minus y divide by two, x कितना है 3 है, y कितना है 2 है, डिवाइड बाई टू करेंगे तो यहाँ पे आपका वन बाई टू बनेगा। वन बाई टू मतलब ज़ीरो पॉइंट फाइव, ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर किया है? चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की तरफ चलते हैं। आपके सामने स्क्रीन पर सिंपल सा प्रश्न है, निम्न में से कौन सी अभाज्य संख्या नहीं है?
अभाज्य संख्या क्या होती है? जो केवल अपने ही पहाड़े पर भाग होती है। परंतु यहाँ पे 93 ऐसा नंबर है जो कि आपका 31 से भी डिवाइड होगा, 3 से भी डिवाइड होगा, है ना। तो ये क्या है? अभाज्य संख्या नहीं है। क्वेश्चन नंबर 39 आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए। बहुत ही फेमस क्वेश्चन है आपके Army exam से रिलेटेड, इसका आंसर करिए। क्या आंसर करोगे? प्रश्न है कि दो संख्याओं का एच सी एफ 15 तथा उनका एल सी एम 300 है, यदि उनमें से एक संख्या 60 हो तो दूसरी संख्या क्या होगी? तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आपको दिखाई दे आपको बस एक ही फॉर्मूला लगाना है। फॉर्मूला है आपका एच सी एफ गुणा एल सी एम बराबर दोनों संख्याओं का गुणनफल। इसको मैं क्या लिख लेता हूँ यहाँ पे, x गुणा y लिख लेता हूँ, दोनों संख्याओं का गुणनफल। क्लियर है? समझाने के लिए x गुणा y लिख दिया है। एच सी एफ कितना है जी? 15 है। एल सी एम कितना है? 300 है। x की वैल्यू 60 रखी है, आपको y की वैल्यू निकालनी है। कैंसिल कर दिए जितना आपसे भाग हो रहा है। देखिए 0 से 0 भाग हो गई, 6 से करेंगे 6 पंजे 30, 15 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 75 आ जाएगी y की वैल्यू। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर आपके सामने 40 है स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए। प्रश्न है कि 124 का तीन चौथाई 90 के दो तिहाई से कितना अधिक है? कैसे करोगे इसे? सिंपल सा क्वेश्चन है। पहले 124 का तीन चौथाई निकाल लो, यानी कि तीन बटा चार, माइनस क्या करना है आपको, 90 का दो तिहाई माइनस करना है। सिंपल है। देखिए 4 से करेंगे चार तिया बारह, चार एकम चार, इकतीस को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे 93 बनेगा, माइनस इसको सोल्व करिए तीन तिया नौ, यहाँ पे 30 आ गया, और 30 को आपको 2 से मल्टीप्लाई करना है तो यहाँ पे 60 बनेगा। सोल्व करके देखिए कितना आ रहा है यहाँ पे आपका 33, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है? क्वेश्चन नंबर 41 आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए। इस क्वेश्चन को ध्यान से करिएगा, क्वेश्चन सुपर इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे कौन सा रूल लगता है, जब भी किसी संख्याओं का बेस सेम हो और बीच में मल्टीप्लाई का साइन हो तो पावर क्या हो जाती है, हमेशा जुड़ जाती है, राइट। अब देखिए यहाँ पे बेस सेम है तो हम एक ही बेस ले लेंगे 256, राइट। उसके बाद क्या है, जो इनकी पावर है ये आपस में जुड़ जाएगी क्योंकि बीच में गुणा का साइन है। अगर डिवाइड का साइन होता तो पावर माइनस हो जाती आपस में। तो 0.16 में से 16 ही है ना ऊपर, ठीक है, 0.16 को 0.09 में जोड़ेंगे तो कितना बनेगा, यहाँ पे आपका बनेगा 0.25, है ना। और 0.25 क्या है, इसकी पावर है 0.25। अब देखिए इसको मैं और इलेबोरेट करता हूँ तो यहाँ पे मैं दो सौ छप्पन ज़ीरो पॉइंट टू फाइव को मैं वन बाई फोर भी लिख सकता हूँ, किसी को कोई इशू नहीं है। अब यहाँ पे आपका दूसरा केस आ गया। जब भी आपके सामने ऐसी सिचुएशन बनती है तो आपको क्या करना है, जो नीचे वाली वैल्यू है इसको भी आपको चार की फॉर्म में लिख देना है। दो सौ छप्पन को कैसे लिख सकते हैं, चार की पावर चार, क्लियर है, गुणा ये one by four as it is. ये चार से आपका चार भाग हो गया, चार की पावर एक बचा है तो कितना आंसर आएगा, चार। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर है। बताइए क्या सभी ने ये क्वेश्चन का आंसर दिया है? क्वेश्चन आपका बिल्कुल सिंपल है। क्वेश्चन नंबर 42 देखिएगा जी सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए। अंडर रूट 841 की वैल्यू बतानी है और मुझे नहीं लगता कि ये क्वेश्चन किसी का भी गलत होगा। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर रहेगा 29। 29 का स्क्वायर कितना होता है, 841, और अंडर रूट 841 की वैल्यू कितनी होती है, 29 होती है। क्वेश्चन नंबर 43 सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर कर दो जल्दी से। हाँ जी, एजिस वाले चैप्टर से क्वेश्चन है आपके सामने कि ए तथा बी की वर्तमान आयु चार रेशो पाँच के अनुपात में है तथा पाँच वर्ष बाद उनका अनुपात पाँच रेशो छः हो जाएगा। ए की वर्तमान आयु क्या है? देखिए यहाँ पर लिख दिया मैंने ए रेशो बी, ये क्या है, इनकी वर्तमान आयु है प्रेजेंट एज। रेशो दे रखा है फोर रेशो फाइव। पाँच वर्ष बाद अगर मैं जाऊं नीचे तो इनकी एज का रेशो है फाइव रेशो सिक्स। अब मैंने आपको हमेशा एक चीज़ बताई है कि सबसे पहले आपको क्या चेक करना होता है कि यहाँ पर जो रेशो दे रखा है इसके अंदर डिफरेंस सेम है या नहीं है। तो मुझे दिखाई दे रहा है दोनों में एक और एक का डिफरेंस है, यानी कि डिफरेंस सेम है। अगर डिफरेंस सेम है तो क्वेश्चन आपका चुटकियों में सॉल्व हो जाता है। देखिए रेशो में डिफरेंस एक का है और ईयर में डिफरेंस कितने का है, पाँच का है। एक रेशो की वैल्यू किसके बराबर है, पाँच के बराबर है। ए की वर्तमान आयु बतानी है तो ए के प्रेजेंट एज का रेशो कितना है, चार है। अगर एक रेशो की वैल्यू पाँच है तो चार रेशो की वैल्यू चार गुणा पाँच, यानी कि ए की आयु कितनी है वर्तमान, बीस वर्ष है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है। चलें आगे, चलिए क्वेश्चन नंबर 44 आपके सामने स्क्रीन पर है और देखिएगा इसका जो पीडीएफ है ये आपको हमारे Telegram Channel पे मिलेगा। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।
280 का 70% कितना होगा? बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट है परसेंटेज से। 280 का 70% कितना होगा? जीरो से ऊपर की दोनों जीरो कैंसल। 28 को 7 से मल्टीप्लाई करेंगे, अट्ठू सत्ते छप्पन का छः हासिल पाँच, सात दूनी चौदह, चौदह और पाँच उन्नीस, एक सौ छियानवे ऑप्शन ए राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 45 है, मैथ का लास्ट क्वेश्चन, इसका आंसर करिए। ये भी क्वेश्चन आपके आर्मी का फेवरेट क्वेश्चन है। यदि 12 पेनों का क्रय मूल्य 8 पेनों के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए, मैंने आपको हमेशा बताया है, डायरेक्ट करिएगा, इनके बीच का अंतर ले लेना है जो कि कितना है, 4 है, राइट। उसके बाद विक्रय मूल्य के बराबर वाली वस्तु को आपको अपॉन में लेना है। 8 पेनों के विक्रय मूल्य के बराबर है, यानी कि ये जो वैल्यू है ये विक्रय मूल्य के बराबर है, इसी को आपको हमेशा नीचे अंडर, अंडर में लेना है और मल्टीप्लाई बाई 100 कर दीजिए, आपका आंसर आपके सामने होगा। चार दूनी आठ, दो से सौ को भाग करेंगे तो 50 बार में जाएगा। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर है, 50%। क्लियर है? चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 46 की तरफ। अब लास्ट के 5 प्रश्न आपके रीजनिंग के बचते हैं, टेस्ट कंप्लीट लगाइएगा बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर 46 आपके सामने है, इसका आंसर कर दो जल्दी से। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि यदि बाल को वाई जेड डबल ओ की फॉर्म में लिखते हैं तो वर्क को कैसे लिखेंगे। देखिए बाल है, इसको क्या लिखा है, वाई जेड ओ ओ। अगर आप इसको ध्यान से ऑब्जर्व करो तो आपको दिखाई देगा ये क्या है जी, अपोजिट अल्फाबेट की सीरीज है, है ना। बी का अपोजिट वाई, ए का अपोजिट जेड, एल का ओ, एल का ओ, है ना। अब देखिए बोला है वर्क को कैसे लिखेंगे, डब्ल्यू का अपोजिट डी, ओ का अपोजिट एल, आर का अपोजिट आई, के का अपोजिट क्या होगा, पी होगा। ऑप्शन आपका डी यहाँ पे सही होगा। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर किया है? क्वेश्चन नंबर आपके सामने 47 है, इसका आंसर करिए। क्वेश्चन नंबर 47 का आंसर करिए। यहाँ पे कौन सा लॉजिक लग रहा है, राइट आंसर क्या होगा। देखिए ध्यान से क्वेश्चन को। यहाँ पे हम क्या करते हैं, इनकी न्यूमेरिकल वैल्यू लिख लेते हैं, प्लेस वैल्यू लिख लेते हैं। देखिए ए की प्लेस वैल्यू 1, बी की प्लेस वैल्यू 2, सी की प्लेस वैल्यू 3। अगर हम इनको जोड़ते हैं तो 6 बनता है। 6 को 2 से मल्टीप्लाई करने पे 12 बनेगा। ये लॉजिक आपका फॉलो होगा। ऐसे ई को देख लीजिए, ई की 5, एफ की 6, जी की 7।
इनको जोड़ेंगे अगर हम छः पाँच ग्यारह, ग्यारह और सात अठारह, अठारह में दो का मल्टीप्लाई किया है तो थर्टी सिक्स यहाँ पे ये लॉजिक लग गया। अब आगे देख लीजिए जे के एल, जे की क्या है प्लेस वैल्यू दस, के की ग्यारह, एल की बारह। इनको जोड़ना है और दो से मल्टीप्लाई करना है। दस को ग्यारह से करेंगे प्लस तो इक्कीस बनेगा, इक्कीस में आपको बारह और जोड़ देना है तो यहाँ पे कितना बनेगा आपका थर्टी थ्री बन जाएगा। और थर्टी थ्री को दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सिक्सटी सिक्स आपका ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है? क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट की तरफ चलते हैं जी। सामने स्क्रीन पर श्रृंखला को पूरा करें, बताइए कैसे करेंगे, यहाँ पे क्या संख्या आएगी। देखिए दो सीरीज फॉलो हो रही हैं, पहली है ग्यारह माइन तेरह माइनस दो ग्यारह, ग्यारह माइनस दो नौ, नौ माइनस दो सात, सात तो आपका यहाँ पे आ रहा है, हमको ये वाली वैल्यू चाहिए। अगली सीरीज देखिए छः माइनस एक पाँच, पाँच माइनस एक चार, ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर है। चलें आगे, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, इसका आंसर करिए कि यदि 26 जनवरी को रविवार है तो 13 फरवरी को कौन सा दिन होगा। जल्दी से आंसर करिए, क्या आंसर करोगे? आपको ये वाला टाइप मैं करवा चुका हूं। देखिए अगर 26 जैन को क्या है, संडे है, तो जनवरी के कितने दिन बचते हैं, पाँच दिन बचते हैं, क्योंकि इकतीस का महीना है और हमको तेरह फरवरी तक निकालना है तो तेरह दिन फरवरी के हो गए। टोटल कितने दिन हो गए, अठारह दिन हो गए, है ना। अब एक हफ्ते में सात दिन होते हैं तो अठारह को क्या कर दीजिए, आपको सात से भाग कर देना है। सात दूनी चौदह, शेष कितना बच गया, चार बच गया। क्या करना होता है, जो भी आपका शेष बचा है इसको आपको इसमें जोड़ देना है, संडे में आपका आंसर आ जाएगा। संडे के बाद आपको क्या करना है, अगले चार दिन और जोड़ने हैं। संडे के बाद मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, है ना। संडे को क्या है, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, वीरवार। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा थर्सडे। क्या सभी ने यहाँ पे ऑप्शन बी को आंसर किया है? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है आज का लास्ट क्वेश्चन, इसका आंसर दीजिए, इसके बाद आपकी छुट्टी है। जल्दी से इस प्रश्न का आंसर करिए। यहाँ पर कौन सी संख्या आएगी प्रश्नवाचक के स्थान पे बताइए।
देखिए ध्यान से, इनके बीच का अंतर कितना है? दो है। इनके बीच का अंतर चार है, इनके बीच का अंतर आठ है, इनके बीच का अंतर सोलह है। तो क्या चल रहा है? दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस। तो इक्कीस में अगर हम बत्तीस जोड़ेंगे तो आपका आंसर यहाँ पे आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पे जोड़ेंगे तो यहाँ पे आपका फिफ्टी थ्री बनेगा। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर किया है? चलिए तो दोस्तों ये थे आपका आपका पूरे 50 प्रश्नों का model test paper Sunday special. बताइएगा आज का सेशन कैसा लगा और आज के इन 50 प्रश्नों में आपका स्कोर कितना है। सभी को स्कोर सेक्शन वाइज कमेंट करना है। सेक्शन ए में कितने राइट हुए हैं, सेक्शन बी, सेक्शन सी और सेक्शन डी। क्लियर है सभी को? अगर आप सभी ने अभी तक हमारी ई बुक नहीं ली है, ई बुक भी हमारी ले सकते हैं। स्क्रीन पर आपको डिटेल दिखाई दे रही है। चलिए मिलते हैं कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।